हालो फ्रेंड्स वेलकम टू क्येटिव सीमास लाइफ आज मैं आप लोग लिए लेकर आई हूँ शिवरात्री स्पेशल मिठाई तो अगर आपके पास टाइम है दस से बीच मिनिट का और एक कोकोनट है आपके पास तो बस ये मिठाई हो जाएगी फटाफट से रेडी और वो भी जीरो ऑईल में इसमें किसी भी तरह का गी का इस्तमाल नहीं किया जाएगा और इतनी टेस्टी और हेल्डी ताजा नारियल क की मिठाई तो शुरू करते हैं ये मेरे पास इनकनारियल है इसको मैं तोड़ लूँगी और फिर बड़े आराम से इसको निकाल लें ग्लास की हेल्प से या चमच चाकू से मत कीजिएगा क्योंकि अक्सर लगने का डर होता है उसका तो चमच से ग्लास से जैसे भी आप नि निकाल लें और इदर साथ ही साथ मैं चड़ा दे रही हूं कड़ाई में लगबग साड़े साथ सो गिराम मिल्क मिल्क उधर पकता रहेगा और मैं इदर नारियल को धो के छील रही हूं आप इसी तरह इसका ये हाड़ पार्ट निकाल दें क्योंकि अगर इसको रखेंगे तो उसमें जो है टेस्ट अच्छा नहीं आएगा तो ऐसे आप पीलर की साहता से या चाकू की साहता से जैसे भी हैं आप इसको रिमूव कर दीजिए और फिर अच्छे से इसको दो के छोटे-छोटे टुकडे कर लीजिए और ये मैंने टुकडे कर लिये हैं दो के अच्छ और मैं इन दस बारा काजू और कोकोनट की पीसिज को मिक्सी में जा रही हूं, ग्राइंड करने, यह मैंने मिक्सी में डाल लिये हैं, और यह देखे मैंने ग्राइंड कर लिया है, तो आप देख सकते हैं, कि दर दरा सा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है, मैं छूकर आपको दिखा रही हूँ ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है और बहुत बारीक भी नहीं होगा कि ये कोकोनट पाउडर है इसलिए मैं एक बड़े बाउल में इसको सिफ्ट कर ले रही हूँ आप जो दूद है उसको भी साथ साथ चलाते रही है बीच में तो लगबग साड़े साथ सो गिराम से ये आदा किलो दूद जब रह जाएगा मतलब धाई सो गिराम जब ये रिडियूस हो जाएगा उस टाइम पर मैं इस कोकोनट के बुरादे को डालूँगी इसमें अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है और आप इस रेसीपिक को बनाना चाहते हैं तो आपके पास कोकोनट पाउडर है उससे भी आप बना सकते हैं अब में एक चमस दूद लेके कुछ केसर के धागे बिल्गूने रख दिये हैं और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत भूलिएगा कि उससे ही मेरी स्पीज की नोटिफिकेशन आपके पास आएंगी और आप मेरे साथ लिंक में रहेंगे तो प्लीज बिलकुल मत भूलिएगा बेल आइकन दबाना अब मैं इसमें सिफ्ट कर रही हूँ कोकोनट का बुरादा जो मैंने बनाया है फ्रेश कोकोनट से इसमें मैंने डाली हुई है इलाइची पाउडर थोड़ा सा अगर आपके पास इलाइची पाउडर नहीं है तो दो से तीन हरी इलाइची कूट कर इसमें आप डालने छिलका उसका निकालने अब आपको इस स्टेज पर बहुत धियान रखना है पर चलाते रहना है आपको क्योंकि मिल्क भी है और कोकोनट ये दोनों चीजें कड़ाई में चिपकती बहुत जल्दी से और ये मेरी कड़ाई नोनिस्टिक नहीं है इसलिए मुझे खास तोर से धियान रखना ये आपको चलाते रहना है लेकिन उसमें इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी तो से चलाते चलाते इसको बिल्कूल रिडियूस हो जाना है ज्यादा टाइम नहीं लगेगा पांच शे मिनिट लगेंगी अगर आप चलाते हुए इसको पकाएंगे मीडियम फिलिम पर अब ये देखिए ओल्मोस्ट रेडी हो गया है और इसमें आपको बिल्कूल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी अभी जब बिल्कूल रिडियूस हो जाए दूद तब मैं इसमें डालूंगी वन फोर्थ कप चीनी और दो से तीन बड़े चमज मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर कि इससे जो है हमारी जो रेसिपी है उसको अच्छी बाइंडिंग मिलेगी तो अगर आप डालेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा बाकी अगर नहीं डालना चाहते तो भी कोई दिक्कत नहीं है आप वैसे भी बना सकते हैं अब यह देखिए कड़ाई ने बिल्कूल जो जो है अलग-अलग हो जाए एकदम तो आपकी जो है यह फाइनल स्टेज है अब इसको मैं ट्रांसफर कर लूँगी बड़े बावल में जिसमें मैंने कोकोनेट बुरादा रखा हुआ था उसी में डाल लिया है अब इसको थोड़ा सा 5-10 मिट रेस्ट के लिए छोड़ दे आप चाहें तो किसी भी मोल्ड में डाल के इसको बर्फी की तरह भी बना सकते हैं लेकिन आज मुझे कुछ अलग ही डिजाइन बनानी है इनको मैं दो तरीके से बनाओंगी तो पहले मैं जो है पेड़े की शेप में बना दी हूं इसको जरा सा गी लगाई है तिली पर और जुम्तियसर के धागे मैंने भिगोए थी दूद में एक एक धागा लगा दीजिए इससे जो है देखने में अच्छी लगेंगी और आप नहीं लगाना चाहते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और यह है सेकंड शेप जो मैं बना रही हूं ओवल शेप तो आप इस तरह स जैसे चाहें आप बना सकते हैं शेप जो आपको उच्छी लगे तो मेरी रेस्पी अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बिल्कुल दबाना मत भूलिएगा क्योंकि मेरी रेस्पी आपको नोटिफिकेशन के थ्रू म मिलती रहेंगी तो कैसी लगी मेरी ये डिजाइन अगर मेरी ये मिठाई आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें जिससे वो भी कम टाइम में बिना घी के टेस्टी और हेल्थी स्वीट बना स इस्पीरियंस मुझे शेयर जरूर कीजिएगा तो मिलती हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेस्पी के साथ तब तक खुश रहें मस्त रहें बाई बाई